हेलो स्टूडेंट, इस वीडियो में बात करने वाला हूं हेलो एल्केन चैप्टर के कुछ ऐसे कन्वर्जेंस की जो लास्ट ईयर से बोर्ड में आए हुए हैं। जितने भी आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम देते हो, आई I T, NEET, जो भी आप दोगे उनमें भी इन कन्वर्जेंस की हेल्प से आपको क्वेश्चंस करने में मदद मिलेगी। तो स्टार्ट करते हैं कन्वर्जेंस। लेकिन कन्वर्जेंस को स्टार्ट करने से पहले स्टूडेंट मैं आप लोगों को एक बात बताना चाहूँगा। मैंने आप लोगों को एक एलिफेटिक कंपाउंड के कन्वर्जन का एक चार्ट बताया बताया है एक वीडियो में। सबसे पहले आपको वो चार्ट याद होना चाहिए, क्योंकि जब तक वो चार्ट याद नहीं होगा तब तक कन्वर्जेंस को करना आप सिर्फ रट पाओगे, उनको समझ नहीं पाओगे। ओके, मैं उस चार्ट को एक बार फिर से जल्दी से बना देता हूँ। सबसे पहले हमारे पास में मीथेन होता है, मीथेन का हम क्लोरिनेशन करते हैं, then methyl chloride बनता है, मिथाइल क्लोराइड का वुड्स रिएक्शन करते हैं, राइट। वुड्स रिएक्शन किसकी हेल्प से होती है? सोडियम की हेल्प से, और सोडियम को हम लेके आते हैं ड्राई ईथर में। Then इसके दो मॉलिक्यूल कनेक्ट होते हैं, ईथेन बन जाता है। ईथेन का फिर से क्लोरिनेशन करेंगे, then ethyl chloride, ethyl chloride को N A O H, alcoholic, no not alcoholic, aqueous, then ethanol. Ethanol का दो रिएक्शन है यहाँ पर मेरे पास में, चलिए एक बताते हैं पहले। अल्कोहल का ऑक्सीडेशन करते हैं, हमने आपको एक सीधी सीधी बात बताई है। अल्कोहल का ऑक्सीडेशन करोगे एल्डिहाइड बनेगा, जितने कार्बन का अल्कोहल है उतने ही कार्बन का एल्डिहाइड, वो इथेनॉल है तो यहाँ पर एसिटल्डिहाइड बन जाएगा, इथेनॉल बन जाएगा। एल्डिहाइड का अगर आप ऑक्सीडेशन करोगे तो आपको कार्बोक्सिलिक एसिड मिल जाएगा। जितने कार्बन का एल्डिहाइड है उतने ही कार्बन का कार्बोक्सिलिक एसिड आपको मिल जाएगा। और कार्बोक्सिलिक एसिड का अगर आप सोडा लाइम के साथ में रिएक्शन करेंगे, राइट, किसके साथ? Soda lime, soda lime N A O H plus C A O के साथ में रिएक्शन करेंगे तो एल्केन मिलेगा, एक कार्बन कम वाला। जब कार्बन के नंबर कम करने हैं तब आप कार्बोक्सिलिक एसिड तक लेके आओगे, मैंने आपको बताया हुआ है। कार्बन के नंबर ज़्यादा करने हैं तो वुड्स रिएक्शन को फॉलो करेंगे। यहाँ पर अल्कोहल की एक इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी और बता देते हैं हम आपको। यहाँ पर कहाँ बताएं, चलो यहाँ पर लेके आते हैं हम डिहाइड्रेशन, ठीक है। अल्कोहल को हम डिहाइड्रेट करते हैं concentrated H two S O four की प्रेजेंस में, राइट, तो एल्कीन बनता है। डिहाइड्रेशन का मतलब होता है रिमूवल ऑफ वाटर। तो आप अगर अल्कोहल में से C two H five O H में से एक वाटर मॉलिक्यूल रिमूव कर दोगे तो आपको जो कंपाउंड दिखाई देगा वो सी टू एच फोर, एक एथीन बन गया, ठीक है, मतलब एक अनसैचुरेटेड कंपाउंड बनेगा। यही रिएक्शन हमने एथाइल क्लोराइड से की है तो यही रिएक्शन हम मिथाइल क्लोराइड से भी कर सकते हैं। मिथाइल क्लोराइड का N A O H के साथ में रिएक्शन करेंगे तो आपको मीथेनॉल मिल जाएगा, राइट। जो रिएक्शन एथाइल क्लोराइड से हो रही है वो रिएक्शन मिथाइल क्लोराइड से भी होंगी। मीथेनॉल का अगर आप ऑक्सीडेशन करोगे तो एल्डिहाइड मिलेगा। एल्कोहल का ऑक्सीडेशन करते हैं, एल्डिहाइड जितने कार्बन का एल्कोहल है उतने ही कार्बन का एल्डिहाइड मिलेगा। एल्डिहाइड का ऑक्सीडेशन करेंगे तो कार्बोक्सिलिक एसिड मिलेगा, जितने कार्बन का एल्डिहाइड है उतने ही कार्बन का कार्बोक्सिलिक एसिड मिलेगा। सबसे पहले तो आपको ये चार्ट याद करना है, ठीक है। ये मीथेन, मीथेन का क्लोरिनेशन करेंगे एल्काइल हैलाइड, एल्काइल हैलाइड को N A O H के साथ रिएक्शन करेंगे तो एल्कोहल मिलेगा। हमारा माइक निकल गया, ये माइक लगता है हमको एक दो दिन से परेशान करने लग गया है, चलो इसको सेट कर लिया हमने। वेल, है ना। एल्काइल हैलाइड, एल्काइल हैलाइड के बूस्ट करेंगे तो आपको नंबर ऑफ डबल एल्केन मिलेगा। फिर से एल्काइल हैलाइड N A O H के साथ रिएक्शन करेंगे एल्कोहल। माइक आज बहुत परेशान कर रहा है हमको, क्यों परेशान कर रहे हो भाई, राइट। एल्कोहल, एल्कोहल का ऑक्सीडेशन करेंगे एल्डिहाइड, एल्डिहाइड का ऑक्सीडेशन करेंगे कार्बोक्सिलिक एसिड, कार्बोक्सिलिक को अगर आप सोडा लाइम से रिएक्शन करेंगे तो एक कार्बन कम वाला एल्कोहल एल्केन मिल जाएगा आपको। अब बात करते हैं कन्वर्जन की। इसको अच्छे से याद करके रखो, बहुत काम की चीज है। अभी आप लोगों को लग रहा होगा सर ये तो बेकार है, लेकिन आगे जैसे जैसे आप आगे के चैप्टर में चलोगे तो ये कन्वर्जन बहुत हेल्पफुल है। तो पहला कन्वर्जन है हमारा one chloropropane to two chloropropane, ठीक है। हमने क्वेश्चन लिख रखे हैं, वन क्लोरोप्रोपेन को आपको कन्वर्ट करना है टू क्लोरोप्रोपेन में। तो सबसे पहले आपको यही पता होना चाहिए कि वन क्लोरोप्रोपेन होता क्या है। प्रोपेन तो समझते ही हो, C H three C H two C H two C L, this is one chloropropane. और इसको आपको कन्वर्ट करना है C H three C H C L C H three, ठीक है। This is two chloropropane. अगर हम नाम बोल रहे हैं तो नाम से आपको कंपाउंड के फॉर्मूले बनाने आने चाहिए, ओके। तो वन क्लोरोप्रोपेन को कन्वर्ट करना है टू क्लोरोप्रोपेन में। तो देखिए, चलिए आयोडेक्स मलिए और काम पे चलिए। तो सबसे पहले वन क्लोरोप्रोपेन को आप एल्कोहल में कन्वर्ट करिए। एल्किल हैलाइड है, एल्किल हैलाइड को एल्कोहल में कन्वर्ट करने के लिए आपको पता ही है, हमने आपको कई बार बताया हुआ है, N A O H aqueous, तो आपको एल्कोहल मिलेगा। जितने कार्बन का एल्किल हैलाइड है उतने ही कार्बन का एल्कोहल मिल जाएगा। जहां पर Cl है वहां पर O H लग जाएगा, C H three C H two C H two O H, right. Alcohol की एक बहुत फेमस रिएक्शन डिहाइड्रेशन, ठीक है। डिहाइड्रेशन किसकी हेल्प से होती है? Concentrated H two S O four की हेल्प से। टेम्परेचर करीब एक सौ सत्तर डिग्री सेल्सियस रखते हैं। तो एक वाटर मॉलिक्यूल रिमूव होगा और क्या मिलेगा? एक एल्किन मिलेगा। जितने कार्बन का एल्कोहल है उतने ही कार्बन का एल्किन मिल जाएगा। ये बात मैंने आप लोगों को यहाँ भी बताई है। तो यहाँ पर तीन कार्बन का एल्कोहल है तो तीन कार्बन का एल्किन मिलेगा। यहाँ से O H और यहाँ से H आप आउट करिए तो आपको क्या दिखाई देगा? C H three C H double bond C H two, alkene मिल गया। अब आपको चाहिए क्या, टू क्लोरोप्रोपेन, तो आपको यहाँ पर सी एल ऐड करना है। सी एल ऐड करने के लिए एच सी एल लगाइए। अब मार्कोनिकॉफ रूल आपको आप लोगों को याद होगा, negative part of attacking reagent connect to that carbon which have less number of hydrogen. आपको सी एल चाहिए कहाँ पर, यहाँ पर चाहिए, तो राइट मार्कोनिकॉफ रूल के अकॉर्डिंग ऐड कर देंगे C H C L single bond C H three. देखिए कन्वर्ट हो गया, वन क्लोरोप्रोपेन कन्वर्ट हो गया टू क्लोरोप्रोपेन में with the help of Markovnikov rule. Next conversion है student ethyl chloride to methyl chloride. दो कन्वर्जन करने वाला हूं मैं, ethyl chloride to methyl chloride and methyl chloride to ethyl chloride. तो सबसे पहले करते हैं methyl chloride to ethyl chloride. मैंने बोला मिथाइल क्लोराइड तो आपको फॉर्मूला समझ में आना चाहिए कि तो मिथाइल क्लोराइड क्या होता है। इसको हमको कन्वर्ट करना है इथाइल क्लोराइड में C two H five C L में। अब देखो मेरी ट्रिक समझो, यहाँ पर एक कार्बन है और यहाँ पर दो कार्बन है। अब एक कार्बन से दो कार्बन लाने हैं तो मैंने आपको बताया हुआ है आपको कहीं ना कहीं वुड्स रिएक्शन करनी पड़ेगी। जब भी कार्बन के नंबर आपको इंक्रीज करने हैं, एक से दो करने हैं, दो से चार करने हैं, तो वुड्स रिएक्शन करिए। कार्बन के नंबर कम करने हैं तो कोई भी रिएक्शन हो उसको कार्बोक्सिलिक एसिड तक लेके आइए और कार्बोक्सिलिक एसिड का सोडा लाइम से रिएक्शन करिए, आपको एक कार्बन कम वाला एल्केन मिलेगा। तो कार्बन को कम करने का तरीका ध्यान रखिए, कार्बन को ज्यादा करने का तरीका ध्यान रखिए। तो यहाँ पर मिथाइल क्लोराइड है, अब देखिए कन्वर्जन करते हैं मिथाइल क्लोराइड का। सबसे पहले हम वुड्स रिएक्शन करते हैं। वुड्स रिएक्शन किसकी प्रेजेंस में होता है, sodium and dry ether, right. तो क्या मिलता है, इसके दो मॉलिक्यूल आपस में कनेक्ट होते हैं, सी टू एच सिक्स, एक इथेन मिल गया, राइट, एल्केन मिलता है। इसका फिर से क्लोरिनेशन कर दीजिए और आपका जो कन्वर्जन आप चाहते थे इथाइल क्लोराइड वो आप लोगों के सामने बन गया। तो मिथाइल क्लोराइड को इथाइल क्लोराइड में बदलना काफी आसान है। अब बात करते हैं इथाइल क्लोराइड को मिथाइल क्लोराइड में कैसे कन्वर्ट करना हो, how we can convert ethyl chloride to methyl chloride. मतलब इथाइल क्लोराइड में दो कार्बन है और मिथाइल क्लोराइड में एक कार्बन है। अब आपको कार्बन के नंबर कम करने हैं, राइट। अब क्या करना है, कार्बन के नंबर कम करने हैं। तो देखिए ये तो एक कन्वर्जन हो गया, अब दूसरा कन्वर्जन इथाइल क्लोराइड को मिथाइल क्लोराइड में बदलना है। तो सबसे पहले कार्बन के नंबर कम करने हैं, तो इस कंपाउंड को आपको कहाँ तक लेके जाना पड़ेगा, कार्बोक्सिलिक एसिड तक लेके जाना पड़ेगा, वहां से आपके कार्बन के नंबर कम होंगे। तो सबसे पहले क्या करोगे, N A O H aqueous, right, तो अल्कोहल मिलेगा। कार्बोक्सिलिक तक पहुंचना है, इस बात को ध्यान रखना। अल्कोहल का ऑक्सीडेशन करते हैं, एल्डिहाइड जितने कार्बन का अल्कोहल है उतने ही कार्बन का एल्डिहाइड मिलेगा। तो C H three C H O acetaldehyde मिल गया। एसिटल्डिहाइड एल्डिहाइड का ऑक्सीडेशन करते हैं तो आपको क्या मिलता है, कार्बोक्सिलिक एसिड मिलता है। ये अगर आप लोगों ने चार्ट याद कर लिया है ना, ये जो हमने ऊपर बनाया हुआ है, तो आपकी बहुत सारी प्रॉब्लम ये समझ लो अपने आप सॉल्व हो जाएंगी। और कार्बोक्सिलिक एसिड का अगर आप सोडा लाइम के साथ रिएक्शन करते हो N A O H plus C A O, then it form alkane which have one less carbon than carboxylic acid. Okay, यहाँ पर दो कार्बन है तो एक कार्बन कम वाला एल्केन मतलब आपको मीथेन मिल गया। और मीथेन का अगर आप क्लोरिनेशन कराएंगे तो आपको क्या मिल जाएगा, मिथाइल क्लोराइड मिल जाएगा। तो इथाइल मिथाइल क्लोराइड को इथाइल क्लोराइड में बदलना है तब भी आप आसानी से कर सकते हो, और अगर इथाइल क्लोराइड को मिथाइल क्लोराइड में बदलना है तब भी आप आसानी से कर सकते हो। बस थोड़े जो कॉन्सेप्ट हम आपको बता रहे हैं कि कार्बन के नंबर कम करने हैं, कार्बन के नंबर ज्यादा करने हैं, उस पर ध्यान दीजिए। अगर वो अच्छे से हो गया तो समझ लो कन्वर्जन करना बहुत आसान। नेक्स्ट कन्वर्जन है स्टूडेंट, आपको कन्वर्ट करना है two bromopropane to one bromopropane. Two bromopropane को आपको कन्वर्ट करना है वन ब्रोमोप्रोपेन में। तो सबसे पहले टू ब्रोमोप्रोपेन क्या होगा आप लोगों को ये पता होना चाहिए। प्रोपेन का मतलब समझ गए होंगे तीन कार्बन, और टू ब्रोमो का मतलब जो ब्रोमीन एटम है वो सेकंड कार्बन पे लगाना है। इसको कन्वर्ट करना है वन ब्रोमोप्रोपेन में, मींस वन ब्रोमोप्रोपेन क्या रहेगा ये, ठीक है, यहाँ पे दो हाइड्रोजन आने चाहिए। तो टू ब्रोमोप्रोपेन को आपको कन्वर्ट करना है वन ब्रोमोप्रोपेन में। तो चलते हैं धीरे धीरे पहुंचते हैं। आप लोगों को एल्काइल हैलाइड की एक सबसे बढ़िया प्रॉपर्टी हमने आपको बता रखी है कि एल्काइल हैलाइड है, इसका आप N A O H के साथ में रिएक्शन कराइए, एक्वस लीजिए तो एल्कोहल मिलेगा, यहाँ से Br यहाँ से Na out होगा तो आपको मिल जाएगा C H three C H C H three. Okay, आपको कौन सा कंपाउंड मिल गया, प्रोपेन टू ऑल। अब इसका डिहाइड्रेशन कर दीजिए। अल्कोहल की सबसे फेमस इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है डिहाइड्रेशन, जो कॉन्सेंट्रेटेड H two S O four की प्रेजेंस में होती है। टेम्परेचर करीब एक सौ सत्तर डिग्री सेल्सियस लेते हैं। तो यहाँ से OH ले लीजिए या फिर यहाँ से H लीजिए या फिर यहाँ से OH लीजिए, यहाँ से H लीजिए, कहीं से ले लीजिए, एक ही कंपाउंड आपको फॉर्म होने वाला है। तो चलिए इस बार हम यहाँ से OH लेते हैं और यहाँ से H लेते हैं, तो C H double bond C H two, क्या मिल गया, एक एल्किन मिल गया। यहाँ पे भी मैंने आपको बताया हुआ है कि अगर आप अल्कोहल का डिहाइड्रेशन करोगे तो एक एल्किन मिलेगा, जितने कार्बन का अल्कोहल है उतने ही कार्बन का एल्किन भी बनता है। अब जरा बस थोड़ा सा दिमाग लगा लीजिए, यहाँ पर एच बी आर ऐड तो करना है, लेकिन मार्कोनिकॉफ रूल लगाना पड़ेगा या एंटी मार्कोनिकॉफ रूल लगाना पड़ेगा। क्या आप सोच सकते हो? बी आर मुझे चाहिए कहाँ पर, बी आर यहाँ पर चाहिए इस वाले कार्बन पे। तो negative part of attacking reagent connect to that carbon which have more number of hydrogen, क्योंकि यहाँ पर एक हाइड्रोजन है, यहाँ पर दो हाइड्रोजन है, इस वाले कार्बन पे आपको बी आर चाहिए तो एंटी मार्कोनिकॉफ रूल लगाना पड़ेगा। और एंटी मार्कोनिकॉफ के लिए मुझे यहाँ पर पेरोक्साइड भी दिखाना पड़ेगा, benzoyl peroxide. Okay, benzoyl peroxide लगा दिया। यहाँ पे लिखना चाहो चलो लिख दो, एंटी मार्कोनिकॉफ ओके, या फिर इसका एक और नाम होता था खैरिस इफेक्ट, हमने आपको इसके बारे में डिटेल में बताया हुआ है। तो चलो ऐड कर दीजिए फटाफट से, क्या प्रोडक्ट बनने वाला है, C H two C H two B R. तो देखिए आपने कन्वर्ट कर लिया टू ब्रोमोप्रोपेन को किसमें, वन ब्रोमोप्रोपेन में। बस थोड़ा ध्यान रखिए, मेन बार बार हम कौन सी प्रॉपर्टीज को यूज कर रहे हैं, ज्यादातर हम पहले अल्कोहल में लेके आते हैं, अल्कोहल का डिहाइड्रेशन करते हैं, और ये चार्ट को ध्यान रखिए। करने वाले हैं methyl iodide to ethanol. Methyl iodide को हमें कन्वर्ट करना है इथेनॉल में, तो एक एल्किल हैलाइड है मिथाइल आयोडाइड, मिथाइल आयोडाइड ये है मिथाइल आयोडाइड, इसे कन्वर्ट करना है इथेनॉल में। इथेनॉल समझते हो आप लोग, C two H five O H, right. तो मिथाइल आयोडाइड टू इथेनॉल, यहाँ पर एक कार्बन है, यहाँ पर दो कार्बन है, और एक कार्बन को दो कार्बन में बदलना है। तो हमने आपको प्यारे बच्चों गा गा के बताया हुआ है कि वुड्स रिएक्शन आपको करना पड़ेगा। तो इसका अगर हम वुड्स रिएक्शन करेंगे, चलिए कन्वर्ट करते हैं मिथाइल आयोडाइड को। अगर आप वुड्स रिएक्शन कराएंगे, और आपको याद रहना चाहिए कि वुड्स रिएक्शन किसकी प्रेजेंस में होती है, सोडियम, और सोडियम को हम लेके आते हैं ड्राई ईथर में, जो कि सॉल्वेंट का काम करता है। तो इसके दो मॉलिक्यूल कनेक्ट होते हैं, क्या बन गया आपके पास में, इथेन बन गया। इथेन का इथेन का आप क्लोरिनेशन कर लीजिए, क्लोरिनेशन करेंगे तो फिर से आपको एक एल्काइल हैलाइड मिल जाएगा, और एल्काइल हैलाइड का जैसे ही आप N A O H aqueous के साथ में गर्म करेंगे, तुरंत आप लोगों को न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन दिखाई देगा, और क्या बनेगा, C two H five O H. मतलब आपने कन्वर्ट कर लिया मिथाइल आयोडाइड को किसमें, इथेनॉल में। अब मिथाइल आयोडाइड की जगह पर क्या फर्क पड़ता है कि मिथाइल क्लोराइड हो, मिथाइल ब्रोमाइड हो, मिथाइल आयोडाइड तो ये खुद है ही है, क्या फर्क पड़ता है, है तो हेलो एल्केन की रिएक्शन ना। तो यहाँ पर आई हो, बी आर हो, सी एल हो, डजेंट मैटर, काम आपको इसी तरह से करना है। नेक्स्ट कन्वर्जन है student butene to butanal. Butene को आपको कन्वर्ट करना है किसमें, ब्यूटेनल में। तो सबसे पहले ब्यूटीन आपको पता होना चाहिए। अब मैं ब्यूटीफुल की बात नहीं कर रहा हूँ स्टूडेंट, मैं ब्यूटीन की बात कर रहा हूँ, और ब्यूटीन होता है ये, और आपको कन्वर्ट करना है इसे ब्यूटेनल में। तो ब्यूटेनल क्या रहेगा, ब्यूटेनल ALDEHYDE GROUP की बात आ रही है, समझ गए होंगे, ये है ब्यूटेनल। ब्यूटीन को आपको कन्वर्ट करना है ब्यूटेनल में, तो ये एक एल्कीन है, और एल्कीन की देखिए कन्वर्ट करते हैं इसको C H three C H two C H C H two, ठीक है। सबसे पहले मैं इस पर एच बी आर ऐड कराता हूं। अब जरा ये सोचना पड़ेगा मुझे कि देखो एल्डिहाइड ग्रुप मुझे यहाँ पर लाना है, एल्डिहाइड को मैं अल्कोहल से आसानी से बना सकता हूँ, ठीक है। तो बी आर मुझे यहाँ पे ऐड करना है या बी आर मुझे यहाँ पर ऐड करना है, तो definitely according to this compound मुझे बी आर यहाँ पर चाहिए, और बी आर यहाँ पर चाहिए तो आप सोचिए मार्कोनिकॉव रूल लगाना पड़ेगा या एंटी मार्कोनिकॉव रूल लगाना पड़ेगा। I hope आप लोगों ने सोच लिया होगा, यहाँ पर लगाना पड़ेगा एंटी मार्कोनी, ओके। और एंटी मार्कोनिकॉव रूल में आप लोग यहाँ पर बेंजोइल पेरोक्साइड भी दिखाएंगे, ओके। तो जैसे ही आप यहाँ पर बेंजोइल पेरोक्साइड और एच बी आर ऐड करोगे तो आपको एक एल्किल हैलाइड मिल जाएगा, C H three C H two C H two C H two B R, right. आपको क्या मिल गया, ब्यूटाइल ब्रोमोब्यूटेन मिल गया, राइट। ब्यूटाइल ब्रोमाइड भी आप बोल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। अगर आप इसका एन ए ओ एच के साथ में रिएक्शन कराएंगे, एन ए ओ एच कैसा होना चाहिए, एक्वस होना चाहिए, ये बात आपको ध्यान रखनी है। तो तुरंत आपको क्या मिल जाएगा, अल्कोहल मिल जाएगा। जितने कार्बन का एल्काइल हैलाइड है उतने ही कार्बन का अल्कोहल मिल जाएगा। और आप लोगों को बचपन से सिखाया जा रहा है कि अल्कोहल का ऑक्सीडेशन करते हैं एल्डिहाइड मिलता है, एल्डिहाइड का ऑक्सीडेशन करते हैं कार्बोक्सिलिक एसिड मिलता है। तो तुरंत इसका आप क्या कर दीजिए, ऑक्सीडेशन कर दीजिए। आप इस रिएक्शन को इधर ले आते हैं। ऑक्सीडेशन के लिए नेसेंट ऑक्सीजन दिखा दिया हमने, C H three C H two C H two C H O. तो ब्यूटीन को आपने कन्वर्ट कर दिया किसमें, ब्यूटेनल। नेक्स्ट कन्वर्जन है student two iodopropane to two comma three dimethyl butane. Two iodopropane, सबसे पहले टू आइडोप्रोपेन क्या रहेगा, प्रोपेन तो सब लोग समझ ही गए होंगे, C H three C H two C H three, okay. Two iodopropane में यहाँ पर आप H को हटाइए और I लगा दिए। यहाँ पर कितने कार्बन है, तीन कार्बन, राइट। इसको कन्वर्ट करना है two comma three dimethyl butane. Butane क्या रहेगा, देखिए ब्यूटेन को जरा मैं ऐसे बना ले रहा हूँ, C H two C H three C H two C H three, तो ये ब्यूटेन हो गया। अब क्या लगाना है, एक तो मिथाइल ग्रुप टू पर लगाना है और एक मिथाइल ग्रुप थ्री पर लगाना है। तो ये हुआ two comma three dimethyl butane. तो इसको आपको इसमें कन्वर्ट करना है, काफी इजी था कन्वर्जन है मेरे ख्याल से, तो आप लोग समझ गए होंगे। यहाँ पे तीन कार्बन है और यहाँ पे सिक्स कार्बन है, तो थ्री कार्बन को सिक्स कार्बन में कन्वर्ट करना है। तो कौन सी रिएक्शन होती है जल्दी से बता दो फटाफट से, वुड्स रिएक्शन। तो आप इसका वुड्स रिएक्शन कराइए। वुड्स रिएक्शन में क्या होता है, सोडियम आता है, किसमें आता है, ड्राई ईथर में, ड्राई ईथर सॉल्वेंट का काम करता है, राइट। तो इसके दो मॉलिक्यूल आपस में कनेक्ट होंगे, यहाँ से यहाँ से आई हटेगा, यहाँ से एन ए हटेगा, एन ए आई आउट, और कंपाउंड जो आपको दिखेगा वो C H three C H C H three राइट। यहाँ पर भी एक एक हाइड्रोजन आना चाहिए, C H, C H three and C H three, दो मॉलिक्यूल इसी के यहाँ से कनेक्ट हो गए। इसका नाम क्या रखेंगे, एक दो तीन चार, तो two comma three dimethyl butane. तो आप लोगों को कन्वर्जेंस को स्टूडेंट याद करने की कोशिश ना करें, समझने की कोशिश करें, थोड़ा दिमाग लगाने की कोशिश करें अपनी, कि हमने जो भी कॉन्सेप्ट आपको हेलो एल्केन के चैप्टर में समझाए हुए हैं, Wurtz reaction, Fittig reaction, coupling में काफी सारे रिएक्शन बताए है ना, फ्रैंकलैंड रिएक्शन बताए, तो उनका यूज कैसे करेंगे, वो सिर्फ रटने की चीजें नहीं है। How we can use this thing while we are doing the question. अब इस क्वेश्चन में आपको स्टूडेंट ये लिखा हुआ है कंप्लीट the following reaction. आपको कुछ रिएक्शन दी हुई है, उनको हमें कंप्लीट करके बताना है। तो चलो देखते हैं। सबसे पहली रिएक्शन आप लोगों को ये लिखा हुआ है और ये क्वेश्चन हमने आप लोगों के लिए एन सी ई आर टी की बुक से लिया हुआ है, राइट। ये भी हम आपको बता देते हैं। एन सी ई आर टी की बुक के साथ साथ हमने और भी काफ़ी सारी बुक्स की हेल्प से नोट्स बनाए हुए हैं आप लोगों के लिए, और हमने बताया भी हुआ है कि अगर आपको चाहिए ये नोट्स हमारे तो आपको हमें क्या करना पड़ेगा, व्हाट्सएप पे मैसेज करना पड़ेगा, ठीक है, तब हम आपको ये नोट्स प्रोवाइड करा सकते हैं। वेल well, ये आप समझ गए होंगे, एक एल्किल हैलाइड है, राइट, साइक्लोहेक्सेन ब्रोमाइड, और मैग्नीशियम की रिएक्शन कराई जा रही है ड्राई ईथर की प्रेजेंस में। तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि कंपाउंड बन रहा है ए। अब आपको नहीं पता है कि कंपाउंड ए क्या है, और बाद में कंपाउंड ए को वाटर के साथ में गर्म किया जा रहा है तो कंपाउंड बन रहा है बी। आपको ये बताना है कि ये कंपाउंड ए क्या है और ये कंपाउंड बी क्या है। तो अगर आप लोगों ने एल्किल हैलाइड की रिएक्शंस अच्छे से याद हो तो एल्किल हैलाइड की मैंने एक रिएक्शन लिखाई थी मैग्नीशियम के साथ में, वहां पर ग्रिग्नार्ड रिएजेंट बना था। तो मैंने एल्किल हैलाइड की रिएक्शन अगर नहीं भी याद है तो फटाफट से अपने नोट्स उठाओ, अगर नोट्स बनाए हैं, और नोट्स नहीं बनाए हैं तो आप देखो chemical properties of alkyl halide में हमने आप लोगों को ये रिएक्शन बताई हुई है कि जब भी हम किसी एल्किल हैलाइड की रिएक्शन मैग्नीशियम से करते हैं in the presence of dry ether, then क्या बनता है, ग्रिग्नार्ड रिएजेंट बनता है। ये कंपाउंड आपको जैसा है, सॉरी यहाँ पर ये बेंजीन नहीं है, सिर्फ साइक्लोहेक्सेन है, right, M G B R. इस कंपाउंड को हम बोलते हैं ग्रिग्नार्ड रिएजेंट। और जब ग्रिग्नार्ड रिएजेंट को, तो ये हो गया कंपाउंड ए, ठीक है। और ग्रिग्नार्ड रिएजेंट की रिएक्शन हम जब पानी के साथ में करते हैं, पानी के साथ इसको गर्म करते हैं तो कुछ नहीं होता, एक एल्केन मिल जाता है। जितने कार्बन का यहाँ पर ग्रिग्नार्ड रिएजेंट में एल्काइल ग्रुप है उतने ही कार्बन का आपको क्या बना देना है, एल्केन बना देना है। मतलब यहाँ पर क्या मिल जाएगा आपको, साइक्लोहेक्सेन, ठीक है, प्लस एम जी के साथ साथ में क्या चले जाएगा, बी आर है, और वाटर में से ओ एच भी निकल जाएगा, H यहाँ पर लग गया, तो ये हुआ कंपाउंड बी। ओके, कॉन्सेप्ट अगर आप लोगों को अच्छे से याद है कि सर एल्किल हैलाइड की रिएक्शन हम मैग्नीशियम से करते हैं तब क्या होता है, तो आप आसानी से रिएक्शंस को समझ जाओगे और बना लोगे। रटोगे तो फिर रटने से काम नहीं बनने वाला है। नेक्स्ट कन्वर्जन को बताने से पहले एल्किल हैलाइड में चलो मैं थोड़ा सा एडिशन और कर देता हूँ यहाँ पर। जब एल्किल हैलाइड की रिएक्शन आप मैग्नीशियम से कराएंगे और मैग्नीशियम किस में लाना है, ड्राई ईथर में लाना है, तो क्या बन जाता है, ग्रिग्नार्ड रिएजेंट बनता है C two H five M G B R, right. क्या बन गया, C two H five M G B R। इसकी रिएक्शन जब आप वाटर से करेंगे, ठीक है, तो क्या बन जाएगा, जितने कार्बन का यहाँ पर एल्काइल पार्ट है उतने ही कार्बन का आप एल्किन बना देंगे। क्या बन गया, इथेन बन गया। प्लस आप चाहो तो मैग्नीशियम के साथ में बी आर और ओ एच भी दिखा सकते हो। तो अगर आपको एल्काइल हैलाइड को एल्किन में बदलना है तो ये तरीका आप अपना सकते हो। मैग्नीशियम के साथ में रिएक्शन कराइए, ग्रिग्नार्ड रिएजेंट बनाइए और ग्रिग्नार्ड रिएजेंट को आप वाटर के साथ में गर्म कर दीजिए तो एल्किन आपको मिल जाएगा। फिलहाल नेक्स्ट क्वेश्चन में ये लिखा हुआ है, कंप्लीट करनी है रिएक्शन आपको फिर से इस बार। सबसे पहले क्वेश्चन लिख देते हैं हम आप लोगों के लिए। वैसे क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर भी आ रहा होगा, लेकिन चलो हम अपने लिए ही लिख लेते हैं, इसमें कौन सी बड़ी बात हो गई है ना। ड्राई ईथर में इसको गर्म करना है, कंपाउंड बन रहा है सी, राइट, और कंपाउंड सी को हम डी टू ओ के साथ में गर्म कर रहे हैं। जैसे एच टू ओ होता है वैसे ही डी टू ओ होता है, इसको हैवी वाटर बोलते हैं। आप लोगों ने इलेवेंथ स्टैंडर्ड में हाइड्रोजन के आइसोटोप्स या पढ़े होंगे, ठीक है, तो उसके बारे में बताया जाता है। ये है, यहाँ पर आपको क्या क्या फाइंड करना है, एक तो ये बताना है आर क्या होगा यहाँ पर और सी क्या होगा, ये बात आपको बतानी है। तो बहुत अच्छे से अभी अभी मैंने बताया आपको कि देखो यहाँ पे एल्किल हैलाइड है, मैग्नीशियम के साथ रिएक्शन करें तो ग्रिग्नार्ड रिएजेंट बनेगा। मतलब आप ये सोचो कि इस ग्रिग्नार्ड रिएजेंट में कितने कार्बन होंगे। यहाँ पर जब तीन कार्बन है तो ग्रिग्नार्ड रिएजेंट में भी तीन कार्बन होंगे, मुझे आसानी से पता चल रहा है। यहाँ पर C H three C H C H three और एम जी बी आर, ये होना चाहिए सी, ठीक है। जब सी ये होना चाहिए तो ये वाला कंपाउंड क्या होना चाहिए भाई, ये भी आप सोच लीजिए। ये वाला जो कंपाउंड है वो ये होना चाहिए C H three C H C H three और बी आर, राइट. तो ये हो गया हमारा कंपाउंड are और ये हो गया कंपाउंड सी। अगर आप रिएक्शन लिखना चाहते हो तो रिएक्शन लिख दीजिए। देखिए हम आर की जगह पर ये लगा रहे हैं C H three C H R सिर्फ इतना होगा, है ना, ये ये रहेगा आर, प्रोपाइल पार्ट बोल सकते हैं इसको। फिलहाल चलो पूरा बी आर के साथ में लिखेंगे इसको हम एकदम बढ़िया।
मैग्नीशियम के साथ रिएक्शन कराना है। मैग्नीशियम को किस में लाना है, ड्राई ईथर में लाना है। कॉन्सेप्ट याद करते चलिए, कॉन्सेप्ट जैसे जैसे आप याद करते चलोगे कन्वर्जेंस को करना बहुत ज़्यादा आसान हो जाएगा, क्योंकि हम कन्वर्जेंस को रट नहीं सकते, और रटेंगे भी तो कितने कन्वर्जन रटेंगे, एक दो तीन चार, हजारों कन्वर्जन है, कहाँ तक रट के चलेंगे। लेकिन अगर हम कॉन्सेप्ट याद करके चलेंगे तो हम आसानी से कन्वर्जेंस को कर सकते हैं, कभी भी ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में नहीं फंसेंगे अगर कॉन्सेप्ट को समझ के चलते हैं तो। और डी टू ओ के साथ में रिएक्शन करेंगे इसकी, तो यहाँ पर एक एच लग जाएगा, C H three C H C H C H, H की जगह पर डी लगाइए, और मैग्नीशियम के साथ में आपको क्या दिखाई देगा, एक बार बी आर और एक बार ओ एच, ओ डी दिखाइए यहाँ पर एच की जगह पर। तो ये हो गया हमारा आर और ये हो गया सी।